अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम देखने जा रहे हैं एक अच्छी साइंस फिक्शन कहानी के अंदर कौन से इम्पॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जो होना ज़रूरी हैं, जिससे उन कहानियों को पढ़ के बच्चे उन कहानियों को ओन करें, उनको वो अपना बेस्ट फ्रेंड समझे और उन्हें बार बार पढ़ें। इम्पॉर्टेंट एलिमेंट ये आता है कि जो इंटरेस्टिंग और सबसे अच्छी आपकी साइंस फिक्शन कहानियाँ होती हैं वो आपको सारे सवालों के जवाब नहीं दे देती। वहाँ एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन होता है जिसको हम कहते हैं व्हाट एंड इफ़। सो हर अच्छी साइंस फिक्शन के अंदर ये सवाल मौजूद होता है। ये एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन है जिससे आपकी इमेजिनेशन जो है वो वर्कआउट करना शुरू हो जाती है कि ये क्या हो सकता है, अगर ये हो तो फिर क्या होगा। सो, मिसाल के तौर पे हमारे पास ये कि अगर साइंटिस्ट कोई डेंजरस चीज़ क्रिएट कर लें तो क्या होगा, जैसे कि अगर जुरासिक पार्क दोबारा बना लें और उसमें डायनासोर्स आ जाएं तो क्या होगा, आ, अगर एलियन हमारी ज़मीन पे आ जाएं तो क्या होगा, अगर हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आगे सरेंडर कर दें तो कैसा होगा। सो, ये क्वेश्चन जो है बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हैं जो मुख्तलिफ ऑथर इन्हीं क्वेश्चन के ऊपर साइंस फिक्शन नावल लिखते हैं, पर इन्हें मुख्तलिफ तरीके से इसका जवाब देते हैं और इसे काउंटर करते हैं। इंटरेस्टिंग साइंस फिक्शन में अनफेमिलियर सेटिंग होती है। सबसे पहले एक ऐसी सेटिंग होती है जहाँ आपके पास अल्टरनेटिव टाइम या अल्टरनेटिव प्लेस होता है। अल्टरनेटिव टाइम वो टाइम होता है जो कि इस दुनिया से तो ज़रूर शुरू हो सकता है, आ, लेकिन हो सकता है वो फ्यूचर का टाइम हो जिसके अंदर आप पहुंचते हैं और पता चलता है कि दुनिया जो है वो बिल्कुल चेंज हो चुकी है। आ, या आप ऐसी इमेजिनरी वर्ल्ड में चले जाते हैं, ऐसे पास्ट में चले जाते हैं जो आपके प्रेजेंट से मैचअप नहीं हो रहा होता। अल्टरनेटिव प्लेस के अंदर आपकी डिफरेंट किस्म की प्लैनेट्स आ सकते हैं, आ, आपके पास कोई ऐसा शहर आ सकता है जो फ्लोटिंग सिटी हो जो कि इस दुनिया में एग्जिस्ट नहीं कर सकता हो, फ्लाइंग कार्स हो, कोई भी फ्यूचरिस्टिक कॉन्सेप्ट जो है इसके अंदर आ सकते हैं। स्पेस के अंदर इंपॉर्टेंट एक बहुत ही कॉमन थीम है जिसको हम कहते हैं साइबर स्पेस, जहाँ कुछ भी हो सकता है। So space can be a very interesting plot. Innovative technology जो है वो कई दफ़ा हमें साइंस फिक्शन के अंदर मिलती है जो कि हमें आम ज़िंदगी में देखने को नहीं मिलती है, अभी हम उसको सिर्फ इमेजिनेशन में सोच रहे होते हैं। इसको हम कहते हैं स्पेकुलेटिव टेक्नोलॉजी, जो इसको रीडर ने कभी पहले इमेजिनेटिव इमेजिन नहीं किया होता। सो, कई दफ़ा ऑथर क्या करते हैं, जो हमारे इस वक्त टेक्नोलॉजी मौजूद है उसको एक्सट्रीम पे ले जाके उससे रिलेटेड कोई टेक्नोलॉजी की चीज़ जो है उसके अंदर डालते हैं। सम टाइम कोई ऐसी मशीन होती है जो आपको मुस्तकबिल में ले जाती है या आपको पास्ट में ले जाती है, वो टाइम ट्रेवल कर सकती है। सम टाइम कोई ऐसा रॉकेट होता है जो आपको स्पेस में बहुत आगे तक लेके जा सकता है और या वो लाइट की स्पीड से चल सकता है, या कोई इस किस्म का हाई एनर्जी वेपन होता है जो कि आपने कभी इससे पहले इमेजिन नहीं किया होता, देखा नहीं होता या उसका आइडिया आपके जहन में नहीं होता। अच्छी साइंस फिक्शन कहानी के अंदर जो करेक्टर्स होते हैं, हीरोज़ होते हैं और विलन्स होते हैं, वो रिलेटेबल होनी चाहिए।
सो, uh, ना सिर्फ वो रिलेटेबल होने चाहिए, हमारे साइंस फिक्शन के अंदर बहुत से इंटरेस्टिंग कैरेक्टर होते हैं जो ह्यूमंस नहीं होते, जैसे कि रोबोट्स हैं, एलियंस हैं या कुछ और चीज़ें हैं। आ, उन करेक्टर्स का रिलेटेबल होना किस तरीके से मुमकिन है? मिसाल के तौर पे वो कुछ ऐसी ही हरकतें करते हों या कुछ ऐसी सिचुएशन इनकाउंटर करते हों जैसे हम इंसान करते हैं। आ, जैसे कि रोबोट को पता चले कि इलेक्ट्रिसिटी नहीं आई और वो अपने आप को चार्ज करना चाह रहा है और वो कैसे फ्यूज़ होता जा रहा है। अ काइंड ऑफ एनीथिंग जो कि हमारी लाइफ से रिलेट करती हो और वो हमें करेक्टर से बेहतर तरीके से कनेक्ट करते। थीम्स ह्यूमैनिटी के बारे में एक अच्छी साइंस फिक्शन के अंदर ज़रूर मौजूद होते हैं, आज जो हमें ये बताता है कि हम एज अ ह्यूमन बीइंग कौन हैं, क्या हैं। जब हमारे पास इंतहाई खौफनाक किस्म की सिचुएशंस आती हैं, क्लाइमेट चेंज आती है, एपोकैलिप्टिक स्टोरीज़ आती हैं जिसके अंदर दुनिया एक दफ़ा बर्बाद हो जाती है और जो सर्वाइव कर रहे होते हैं चंद एक लोग, वो कैसे सर्वाइव करते हैं, वो कैसे अच्छे बुरे वक्त से गुजरते हैं और वो सर्वाइवल के लिए क्या अच्छी और बुरी चीज़ें करते हैं। आ, अगर हमें एलियंस हमारे साथ आ जाएं तो हम यूनिवर्स में उनके साथ कहाँ रहते हैं, हमारा क्या मुकाम है, हमें उनसे फियर होगा या नहीं होगा, या इस किस्म की स्टोरीज़ जो हैं जिसमें हमारा पर्सनल फ्रीडम जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ होते हों, या कोई ऐसी चीज़ें जो हमें आके कंट्रोल कर लेती हों सोशली कल्चरली, तो हम कैसे होंगे। तो कहानियाँ हमें ये बताती हैं कि हम एज अ ह्यूमन कौन हैं, हम किन चीज़ों से गुजर सकते हैं और हम कैसी चीज़ों को फ़ील कर सकते हैं।